प्रेस से बात करते वक्त उन्होंने ने जया बच्चन के खिलाफ अपती जनक शब्दों को इस्तमाल किया या कोई मांगे भी नहीं है नरेश अगरवाल का ये बयान कहीं को अच्छा नहीं लगा ट्विटर पर लोगों ने नरेश अगरवाल को कड़ी से कड़ी शिक्षा देने का निवेदिन किया है ताकि उन्हें सबक मिल सके अब देखना ये है कि बीजेपी इस पर कैसे कदम उठाती है बॉलिवट की कुछ और खास ख़बरों के लिए हमें लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले